Hello dear students, इस वीडियो में बच्चों हम अपना हिंदी का first lesson introduction पढ़ेंगे यानि कि अपने बारे में हमें इस lesson में बताना हैं कि जैसे मेरा क्या नाम है, मेरे पिता जी का क्या नाम है, मेरे मातर जी का क्या नाम है तो यहाँ पर हमें यहाँ पर side में अपना एक photo chip काना है और उसके बार हम इसको fill करना शुरू करते हैं, जैसे कि first में लिखा है, मेरा नाम डैश है, तो यहाँ पर आपका जो भी नाम है, आप यहाँ पर उसको लिख सकते हैं, जैसे कि मेरा नाम रोहन है, या राम है, या श्याम है, जो भी आपका नाम है, आप यहाँ पर लिख सकते हैं, अ यहाँ पर आप अपने पिता जी का नाम लिखेंगे, माता जी का नाम मेरी, माता जी का नाम डैश है, तो यहाँ पर आपके ममे का क्या नाम है, आपकी मा का क्या नाम है, आप वो लिख सकते हैं, जैसे कि बहुत सारे नाम होते हैं, सीता, गीता, रीता, जो भी आपकी मा का ना में आप यहां पर वो लिख सकते हैं विद्याले का नाम में यहां पर आपके स्कूल का जो नाम है आपको वो लिखना है उसके बाद आपके प्रिधानचारिय या प्रिधानचारिया यानि कि आपके जो प्रिंसिपल है उनका नाम लिखना है फिर इसके बाद अगली लाइन मे आपको अपने कक्षा ध्यापक या अध्यापिका यानि कि जो आपके class teacher है वो sir है या madam है जो भी उनका नाम है इस फिल इंदा blanks में आपको उनका नाम लिखना है उसके बाद आपकी class में पढ़ते हैं जैसे आप first कक्षा में पढ़ते हैं तो first को हिंदी में प्रथम बोलते हैं तो आपको लिखना है मैं कक्षा प्रथम में अगर आप boy है तो पढ़ता हूँ और boy girl है तो पढ़ती हूँ इस तरह से आपको लिखना है, तो जिसे आपका नाम यहाँ पर रोहन लिखा है, तो यहाँ पर पढ़ता हूँ, हम क्लिक करते हैं, मेरे घर का पता, यहाँ पर आपको अपने घर का एड्रेस लिखना है, उसके बाद मेरे घर का टेली फोन नमबर, यहाँ पर आपको अपने घ विकास या जो भी आपके दोस्त का नाम है वो लिख सकते हैं इसके बाद यहाँ पर यह आपके खिलोनों के बारे में हैं यह क्या है यह आपका हवाई जाहज है यह आपकी का है यह आपका टेड़ी बीर है टेडी बीर तो इस तरह से बच्चो इस lesson में हमने अपने बारे में जानकारी लिखी कि आपकी अपनी personal जानकारी उसको बुलते हैं मेरा परिशे तो ये था इस chapter में I hope आपको समझ में आऊगा कि इसको किस तरह से पूरा करना है Thank you